Hey guys, it's me Ansh and I am back with the another video. तो गाइस अगर आप लोग इंडिया में यूज़ कर रहे हो सैमसंग का कोई सा भी डिवाइस एंड वेट कर रहे हो for the upcoming One Ui 3.5 update, तो आज की वीडियो में आप लोगों के लिए क्विक अपडेट लेके आ गया हूँ कि आप लोगों के डिवाइसेस के अंदर One Ui 3.5 का जो बेसिक अपडेट है कब तक देखने को मिलने वाला है। आप लोगों को पता है ये जो अपडेट है काफ़ी बड़ा बिग अपडेट होने वाला है, because हर साल सैमसंग के यहाँ पे कुछ अपडेट्स आते हैं जो यूजर्स को बहुत ज़्यादा एक्साइट करके जाते हैं। तो One Ui 3.5 भी कुछ इसी टाइप का अपडेट होने वाला है। आज की वीडियो में आप लोगों को इसकी कुछ डिटेल्स बताने वाला हूं जो कि मेरे हाथ लगी हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो। करते हैं वीडियो को हम लोग स्टार्ट। तो गाइस हम लोग यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं SamMobiles.com को, और इन लोगों को एक बिग शाउट आउट है मेरी तरफ से for making this post and making this video available. अब यहाँ पे हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि सैमसंग का ना जो One Ui 3.5 है उसका डिज़ाइन एंड इन्हेंसमेंट्स कैसे होने वाले हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे एक बात कंफर्म करा देता हूँ कि एंड्रॉयड 12 पे बेस नहीं होने वाली है। इसके साथ आप लोगों को कोई भी एंड्रॉयड 12 का वर्जन देखने को नहीं मिलेगा। आप लोगों को सिंपल सा हमें एंड्रॉयड 11 ही देखने को मिलेगा जिसपे ये One Ui 3.5 base होगी एंड काफ़ी ज़्यादा नए नए इंप्रूवमेंट्स के साथ हमें देखने को मिलेगी। इसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें One Ui 3.5 के कुछ नए एंड अपकमिंग फीचर्स की, तो फीचर्स तो बहुत ज़्यादा आने वाले हैं, फीचर लोडेड होने वाली है ये यूआई। आप लोगों को पता होगा अभी हमारे डिवाइसेस के अंदर सैमसंग का एक डिफ़ॉल्ट मैसेजिंग एप्लीकेशन चलता है। ये चीज़ गूगल के गूगल मैसेजेस एप्लीकेशन से रिप्लेस होने वाली है। अब मुझको बस एक डर ये लगता है कि कहीं सैमसंग डायलर भी गूगल डायलर से रिप्लेस ना हो जाए। अगर ऐसा होता है तो One UI का पूरा जो फंक्शन है वो ही बिगड़ जाएगा। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो आप लोगों को देखने को मिलने वाला है सैमसंग का टाइजन ओएस रिप्लेस होता हुआ देखने को मिल जाएगा with the Google Wear OS। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है क्योंकि वेयर ओएस काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड है और टाइजन ओएस के अंदर थोड़े थोड़े बग्स आ रहे थे। उसी के साथ साथ आप लोगों का यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा और भी नए चेंजेस आने वाले हैं, लाइक गूगल और सैमसंग की काफ़ी ज़्यादा तगड़ी वाली बॉन्डिंग होने के साथ साथ उसी का इंटीग्रेशन देखने को मिलेगा सैमसंग के One UI के अंदर। ये बातें हो गई। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं One Ui 3 के 3.5 के रिलीज की। तो आप लोगों को पता है सैमसंग हर साल अपनी जो One UI के वर्जन्स हैं उनको नए नए रिलीज करता रहता है और इस साल भी ऐसी ही कुछ होने वाला है। One Ui 3.5 है ना जो एक्सपेक्टेड है कि अराइव होगी सैमसंग्स न्यू फ्लैगशिप डिवाइस जो कि आने वाला है mid of the year. Yes, half of the year आप लोग मान के चलो, वो आप लोगों को भी पता है, मुझको भी पता है, सैमसंग की Note सीरीज के डिवाइसेस हैं। Note सीरीज के डिवाइसेस के साथ One Ui 3.5 officially India में लॉन्च हो जाएगी। और ये जो अपडेट है एंड्रॉयड 12 पे बेस नहीं होगा, फिर से बता दूं One Ui 4.0 जो आएगा वो होगा एंड्रॉयड 12 पे बेस। तो ये चीज़ अगर आप लोग मान के चल रहे हो तो मानो मत, ये चीज़ फेक है। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं और कुछ यहाँ पे इम्प्रूवमेंट्स की, तो इम्प्रूवमेंट्स तो इसमें अंदर बहुत सारे देखने को मिलने वाले हैं।
तो गाइस।
यही थी कुछ बातें जो मुझको आप लोगों को बतानी थी रिगार्डिंग One Ui 3.5। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो, उसी के साथ साथ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। इसी टाइप की क्वालिटी वीडियोस मैं आप लोगों के लिए रोज लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले bye and see you all guys in our very next video.